और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ तथा अपने नए दोस्तों कैसे भूल सकती हूँ। हेलो, आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना आटे के द्वारा तैयार गुजिया, जिसको हमने गुड़ के द्वारा बना के तैयार किया है। बहुत थोड़ी सामग्री के द्वारा बनने वाली गुजिया है, पूरी तरह से हेल्दी होता है। गुड़ का स्वाद बहुत अच्छा आता है। जब इस तरह से आप गुजिया को बनाएंगे, आप इस गुजिया को काफ़ी दिनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। इस गुजिया को खाते समय अंदर से एकदम कैरमल वाला स्वाद आता है। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलके बनाना शुरू करते हैं। गुड़ और आटे के द्वारा तैयार गुजिया, जिसके लिए बहुत थोड़ी सामग्री जो इस तरह की है। आज की गुजिया हम आटे के द्वारा बना के तैयार कर रहे थे। हमने इसको रेगुलर वाला आटा लिया है, जिसके द्वारा आप घर में रोटी, पूड़ी या पराठा को बना के तैयार करते हैं। उसी आटे को हमने 500 ग्राम ले लिया है। 500 ग्राम आटे के अंदर हमने लगभग 5 से 6 टेबलस्पून बड़े वाले इसके अंदर देसी घी डाले हैं। इसके अंदर लगभग 50 से 75 ग्राम के करीब हमने देसी घी को डाला है। आप घी के द्वारा या फिर REFINED OIL के द्वारा इसका मोयन लगा के तैयार कर सकते हैं। और इस तरह देखिए, इसके अंदर हमने डालने के बाद हाथों की सहायता से अच्छी तरह से मिला लेते हैं। जितना बढ़िया आप इस आटे को बना के तैयार करेंगे, उतना ही टेस्टी गुड़ की गुजिया बन के तैयार होती है। आटे को आप मुट्ठी के अंदर लीजिए और इस तरह से ये बंध जाता है तो समझ लीजिए मोयन इसका एकदम से परफेक्ट है। अब इसके अंदर थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के पूरे आटे को एकदम टाइट डो की तरह गूंथ के तैयार कर लेना है। एक बार की पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना, थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाइए और आटा को एकदम टाइट गूंथ के तैयार कर लीजिए। इस तरह देखिए आटा गूंथ के तैयार हो गया। अब हाथों की सहायता से इसको अच्छी तरह से मसल के तैयार कर लेते हैं। करीब 4 से 5 मिनट तक इस आटे को हमने मसल के तैयार कर लेना है। और मसलने के बाद देखिए आटा पूरी तरह से चिकना गूंथ के तैयार हो गया। इसको एक कपड़े की सहायता से ढक के रख देते हैं। आटे को हमने 10 से 15 मिनट के लिए साइड में रख देना है। तब तक हमने स्टफिंग की तैयारी कर ली है। इसके लिए हमने लगभग 300 से 350 ग्राम के करीब गुड़ लिया है। गुड़ को आपको हाथों द्वारा अच्छी तरह से मैश कर लेना है या फिर आप इसको कूट के तैयार कर लीजिए। इसके अंदर एक पीस हमने नारियल लिया है। ग्राम में नारियल लगभग 200 से 250 ग्राम के करीब है। इसको भी हमने घिस के और काट के दोनों तरह से तैयार कर लेना है। आपको दिखा देते इसी तरह का नारियल हमने काट के छोटे टुकड़े में तैयार करना था। बहुत बारीक टुकड़े हमने इसके काट के तैयार किए, साथ ही साथ नारियल को हमने घिस के तैयार कर लिया है। गुड़ भी तैयार हो गया। अब इसके अंदर 3 टेबलस्पून हमने सोंठ के पाउडर को डाल देना है। ग्राम में देखा जाएगा तो सोंठ का पाउडर 50 ग्राम है, जिसको इसके अंदर हमने डाल देना है। डालने के बाद इसके अंदर 3 टेबलस्पून हमने डाल दिया पोस्ता दाना, ये भी 50 ग्राम है। सोंठ और पोस्ता दाना दोनों हमने 50-50 ग्राम लिए थे। इसको इसके अंदर डाल देते हैं। हाथों की सहायता से इन सारी सामग्री को अच्छी तरह से मिला लेते हैं। गुजिया को बनाने के लिए सिर्फ 4 चीज़ों की आवश्यकता होती है। इसके अंदर गुड़ है, सोंठ है, पोस्ता दाना है और साथ ही साथ नारियल। इसके अंदर हमने इलायची पाउडर का उपयोग नहीं किया है। इसको बेसिक स्वाद के लिए आप इसको इसी तरह से बना के तैयार करिए। और इस तरह देखिए मिश्रण बन के तैयार हो गया है।
10 से 12 मिनट हो गए, आटा पूरी तरह से सेट हो गया। इसकी गुजिया बनाना शुरू करते हैं। इसमें से थोड़ा सा पीस हमने निकाल लिया है और निकालने के बाद देखिए इसको हल्का सा रोल कर लिया और इस तरह इसमें से छोटे छोटे पीस को हम निकाल लेते हैं, जिसके द्वारा मीडियम साइज़ की गुजिया बन के तैयार होगी। और इस तरह देखिए इसके अंदर से करीब छः से सात पीस हमने निकाल लिया। अब हाथों पे इसको लेके एकदम पेड़े की शेप में इसको बना लेते हैं। बनाने के बाद बाकी को हमने साइड में रख देना है। इसमें से एक पीस को हम लेते हैं और बेलन सहायता से इसको बेल के तैयार कर लेते हैं। ना ही इसके अंदर हमने किसी सूखे आटे को लगाया, ना ही तेल घी को लगाया। इस तरह देखिए पतले पतले बेल के हमने तैयार कर लिया है। इसको साइड में रख देते हैं। दो टेबल स्पून एक कटोरी के अंदर हमने सूखे आटे को ले लिया। साथ ही साथ दो से तीन टेबल स्पून इसके अंदर हमने पानी को डाल दिया। डालने के बाद इसको एक पेस्ट की तरह बना के तैयार कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं, बहुत ज़्यादा पतला नहीं। इस तैयार घोल को हमने आधे में लगा के तैयार कर लेना है, पूरे में इसको हम नहीं लगाते। इस तरह देखिए इसको हमने लगा लिया। लगाने के बाद लगभग एक से डेढ़ टेबल स्पून जो हमने स्टफिंग तैयार करके रखी गुड़ सोट के द्वारा, और इसको इसके अंदर डाल देते हैं। डालने के बाद इसको फोल्ड कर लेते हैं और फोल्ड करके इसको अंगूठे और उंगली की सहायता से इसको दबा लेते हैं। इस गुजिया को हम बिना सांचे के द्वारा बना के तैयार कर ले रहे हैं। अगर आपके पास सांचा हो तो आप सांचे के अंदर इसको डाल के इस तरह से बना के तैयार कर सकते हैं। और इस तरह दो बार इसको हमने चारों तरफ से दबा लेना और इस तरह देखिए इसको दबाते हुए किनारे की साइड को हमने लॉक कर देना है। इस तरह एक डिज़ाइन भी बन जाती है और गुजिया अच्छी तरह से बन के तैयार हो जाती है। अगर आपके पास सांचा हो तो आप सांचे के अंदर उसको उसी ढंग से बना के तैयार कर लीजिए, पर देखने में गुजिया बहुत ही सुंदर लगती है। इसी तरह दूसरा भी आपको हम दिखा देते हैं बना के। इस तरह देखिए दूसरे पीस को हमने पूड़ी की तरह बना लिया। बनाने के बाद इसके हाफ सर्कल में थोड़ा सा लगा देते हैं पेस्ट को, और लगाने के बाद इसके अंदर लगभग एक से डेढ़ टेबल स्पून हमने मिश्रण डाल दिया। अंगूठी की सहायता से इसको दबाते हुए बंद कर लेना। अब इसको किनारों से हमने लॉक कर देना और इस तरह देखिए ये आसानी से लॉक हो जाता है। बहुत ही टेस्टी बनने वाली गुजिया गुड़ के द्वारा बन के तैयार हुई आटे से। एक हमने टॉवेल ले लिया, उसकी दो परत कर दिए और करने के बाद इसको हमने गुजिया को इसके अंदर रख देना है। इस तरह देखिए पूरी गुजिया बन के तैयार हो गई है। अब इसको हमने फ्राई कर लेना। आपको दिखा देते हैं, अगर आप इस तरह से गुजिया नहीं बना पा रहे हैं तो आप फॉक की सहायता से इसके साइड को लॉक कर लीजिए और इस तरह से भी आप तैयार कर सकते हैं। गैस पे हमने पहली कढ़ाई रख दी, तेल गर्म हो गया, चेक कर लेते हैं तेल को। फ्लेम मीडियम होना चाहिए और मीडियम फ्लेम पे ही इसके अंदर करीब सात से आठ गुजिए को हम डाल देते हैं। एक तरफ से जब गुजिया सिक जाती है दो से तीन मिनट बाद तब इसको हम पलट लेते हैं और इस तरह देखिए गुजिए को हमने पलट लिया है और दूसरी तरफ से भी इसको फ्राई कर लेते हैं। करीब तीन से चार मिनट में पूरी गुजिया फ्राई हो जाती है, इसको हम निकाल लेते हैं। इसी प्रोसेस के द्वारा पूरी गुजिया को बना के तैयार कर लेते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगती है, रेसिपी पसंद आती है तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ प्लीज़ दोस्तों इसको सब्सक्राइब के साथ ही साथ बेल आइकन दबाना बिल्कुल नहीं भूलना। और मुझे कमेंट करके बताइएगा गुड़ के और आटे के द्वारा तैयार गुजिया आपने बनाई तो आपको कैसी लगी। इस तरह से देखिए आटे के द्वारा गुड़ की गुजिया बनके तैयार होगी। बहुत ही सॉफ्ट गुजिया होती है, बहुत टेस्टी लगती है और इसके अंदर जो हमने गुड़ डाला है अंदर पूरी तरह से मेल्टेड होता है। जब इसको आप खाते हैं तो इसके अंदर गरी का बहुत अच्छा स्वाद आता है। थोड़ी सामग्री के द्वारा बनने वाली ये गुजिया है। अगर आप इसको एकदम खस्ता की तरह बनाना चाहते हैं तो इसके अंदर दो से तीन टेबल स्पून तेल और डाल दीजिए। आपको तोड़ के दिखा देती, देखिए इस तरह से गुजिया बन के तैयार हो गई। को बनाते समय कुछ बातों का आप विशेष ध्यान रखिए। जब इस तरह की आप गुजिया को बना के तैयार करिए तो आटे को टाइट गूंदिए। इसके अंदर जो हमने मोइन का उपयोग किया वो लगभग पचहत्तर से सौ ग्राम के करीब है। इस तरह की गुजिया बनाइए तो 15 से 20 गुजिया बन जाने के बाद आप इसको फ्राई कर लीजिए। बहुत ज़्यादा देर इस गुजिया को टॉवल के अंदर नहीं रखना है। इन छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रखें, गुजिया बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगी। पूरी गुजिया को बनाने में लगभग डेढ़ से दो घंटे का समय लगा है। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया। फिर मिलते हैं अपनी नई वीडियो नई रेसिपी के साथ। shweta paak kala, बाय दोस्तों एंड टेक केयर।